हेलो फ्रेंड्स, मैं आपका दोस्त डॉक्टर सुनील कुमार और आप देख रहे हैं Dr Kumar Education Clinic. I am post doctorate in clinical medicine and the metabolic science. I am specialized in lifestyle disease, sexual problem, metabolic problems. तो आज हम बात ये करेंगे कि यदि आप 40 प्लस हैं या 50 प्लस हैं, मतलब आप यदि एजिंग पे हैं, तो फिर आपका जो सेक्स लाइफ है आफ्टर 40 वो कैसा आप उसको मेंटेन करें, कैसे आप उसको सस्टेन करें और अपने रिलेशनशिप को कैसे रेगुलेट करें। क्योंकि देखा ये जा रहा है जनरली एक टाइम के बाद एक जब बॉडी हमारी एजिंग पे आनी शुरू होती है तो कुछ बदलाव आने शुरू हो जाते हैं। कुछ मेडिकल रीज़न हो सकते हैं, कुछ लाइफ स्टाइल चेंज आ जाता है, हमारे एटीट्यूड में एक चेंज आ जाता है और हमारी प्रायोरिटीज़ भी बदल जाती हैं। तो उससे फिर देखा ये जाता है कि दो लोगों के रिलेशनशिप में कहीं ना कहीं वो एनर्जी नहीं होती, वो जील नहीं होता है, वो एटीट्यूड नहीं होता है, वो अट्रैक्शन नहीं होता है, वो कनेक्टिविटी नहीं होती है। तो उन सब के पीछे कई बार देखा ये जाता है कि आपके पास सेक्सुअल स्ट्रेंथ, एनर्जी या हार्मोन्स के लेवल पे जो आपके पास स्ट्रेंथ एनर्जी होती थी वो नहीं होती है। तो उसको आपको आज हम समझाने की कोशिश करेंगे कि उसको कैसे समझें और उसको कैसे रेगुलेट करें। देखो 38 के बाद फीमेल के अंदर और 42 या 45 इवन तक अब देखा जा रहा है कि अर्ली मेनोपेज आ रहा है, अर्ली एंड्रोपोज आ रहा है, अर्ली चेंज हो, हो रहा है। मतलब इसका मतलब ये होता है कि आपके बॉडी में ना एक एजिंग शुरू हो जाती है। एजिंग शुरू होने का मतलब होता है कि आपकी शारीरिक मानसिक क्षमताएं, आपकी हार्मोनल क्षमताएं, आपकी सेक्सुअल जो क्षमता है वो डिक्लाइन करना शुरू हो जाती है और वो 10-20% डिक्लाइन हो सकती है, कुछ लोगों की थोड़ी और ज़्यादा भी हो सकती है। तो उसको हमें समझना होगा और देखना होगा। देखो, एक उम्र बढ़ने के साथ आपकी मानसिक, शारीरिक और सेक्स संबंधित जो आपकी पावर है, जो क्षमता है, जो आपका इंटरेस्ट है, वो 10 से 20% कम होना gradually, that is a nature, ये बहुत नेचुरल है और ये सबके साथ होता है। लेकिन यदि आपके पास वो एनर्जी नहीं है, आपका मूड ही नहीं करता है, आप आ, सेक्स को एंजॉय नहीं कर रहे हैं, आप रेगुलेट नहीं कर पाते हैं, तो फिर आपको कुछ बदलाव करने की ज़रूरत है, कुछ सोचने की ज़रूरत है, कुछ समझने की ज़रूरत है। तो सबसे पहले जो बदलाव आपको करना है वो फूड के लेवल पे करना है। फूड के लेवल पे यदि आप हैवी वर्कआउट नहीं करते हैं, आपका सिटिंग जॉब है या फिर आप बहुत ज़्यादा आपके पास टाइम नहीं है, फिज़िकली एक्टिव लाइफ आप नहीं जी रहे हैं, तो खाने में इमीडिएटली कुछ बदलाव कर दीजिए। आप जैसे एग है, आपका मटन है, आपका हैवी फूड है। हैवी फूड से मतलब है कि बहुत ज़्यादा घी खाना, बहुत ज़्यादा चीनी और चीनी से बनी चीज़ें खाना, ये सब आप थोड़ा सा बंद करिए। आप शुगर, नेचुरल शुगर लीजिए। नेचुरल शुगर से मतलब है कि आप खजूर खा सकते हैं, आप किशमिश खा सकते हैं, आप जो फ्रूट्स हैं आपके मीठे, केला खा सकते हैं, सेब खा सकते हैं, संतरा खा सकते हैं, ये सब आप लीजिए। चीनी के रूप में liquid form of the sugar आप बंद करिए, क्योंकि लिक्विड के रूप में जो आप शुगर लेते हैं उससे आपको बहुत बड़ी प्रॉब्लम्स होती हैं और वो आपकी लाइफ स्टाइल, आपकी स्ट्रेंथ, आपका स्टेमिना को रिड्यूस करते हैं। उसके बाद वाइट सॉल्ट की जगह आप काला सेंधा नमक यूज़ करिए और आप ड्राई फ्रूट्स में आप काजू खाना बंद कर दीजिए, आप अखरोट बादाम खा लीजिए और फैट थोड़ा सा कम करिए, शुगर कम करिए, साल्ट कम करिए। आप इसकी जगह फाइबर बढ़ाइए, फ्रूट्स बढ़ाइए, चौकर बढ़ाइए। इसके बाद नेक्स्ट पॉइंट आता है आपकी एक्सरसाइज का। एक्सरसाइज शुरू करिए, कीगल एक्सरसाइज करिए, वॉकिंग करिए, ट्रेडमिल करिए, साइकिलिंग करिए, आप स्विमिंग करिए। मतलब कुछ ना कुछ फिजिकली वर्कआउट आपको करना चाहिए, क्योंकि एक्सरसाइज से फ़ायदा ये होगा कि आपकी होल बॉडी में ब्लड का सर्कुलेशन बढ़ेगा और आपकी जो कीगल एक्सरसाइज होगी उससे आपका पेल्विक फ्लोर मजबूत होगा, आपके पेनिस की स्क्रोटम की तरफ आपका ब्लड का सर्कुलेशन वेजाइना की तरफ अच्छा होगा, ब्रेस्ट की तरफ अच्छा होगा, उससे आप चार्ज महसूस करेंगे, हेल्दी महसूस करेंगे, यंग महसूस करेंगे। तो एक्सरसाइज से भी आप अपनी जो सेक्सुअल डिज़ायर है उसको लिफ्ट कर सकते हैं, उसको रेगुलेट कर सकते हैं। अब यदि आपको कोई मेडिकल इशू है, मेडिकल इशू यदि किसी को डिप्रेशन है, एंजाइटी है, मूड डिसऑर्डर है, इंसोमनिया है, या फिर थायराइड, ब्लड प्रेशर, शुगर है, फैटी लीवर है, ओबिसिटी है, तो इसको मेडिकली ट्रीट करने की आवश्यकता है। लाइफ स्टाइल चेंज के साथ साथ, एक्सरसाइज के साथ साथ आपको कुछ समय के लिए कुछ दवाई की, फिजिशियन की हेल्प की ज़रूरत पड़ेगी, तो वो आप इमीडिएटली देख लीजिए। जनरली 40 के आसपास आपको ऑस्टियोपोरोसिस हो सकता है, मेनोपॉज स्टार्ट हो जाता है, एंड्रोपॉज आ जाता है, फैटी लीवर हो जाता है आपका, और इंसुलिन रेजिस्टेंट एक डेवलप हो रहा है आजकल अर्ली लोगों में। पहले 45, 48 या 50 के बाद होता था, आजकल हम देखते हैं कि इंसुलिन रेजिस्टेंट की जो स्पीड है वो फास्टर हो गई है। मतलब 35 साल के बाद ही लोग मोटे होने लग जाते हैं, बीपी, शुगर, थायराइड कुछ ना कुछ आ जाता है। तो उसको आप मेडिकली ट्रीट करिए, क्योंकि उसको मेडिकली ही ट्रीट करना पड़ेगा। और आप अपना फोर प्ले, आप अपनी केमिस्ट्री, टाइम, अटैचमेंट, इन सब पे जाइए, थोड़ा सा बात करिए, थोड़ा सा समय गुजारिए, पॉस्चर्स थोड़ा सा चेंज करिए। आप दूसरे कंडीशंस में आप इंटीमेसी के लिए या फोर प्ले के लिए जा सकते हैं। एंड फोर प्ले पे फोकस करिए, ना कि वेजाइनल सेक्स पे। एक्सप्रेशन का, प्यार का, इंटीमेसी का तरीका एक टाइम के बाद, एक उम्र बढ़ने के बाद वो बदलना चाहिए और उसके बदलने से काफ़ी फ़ायदा होता है आपको और डेफिनेटली फ़ायदा होगा। बट टाइम दीजिए, अटैचमेंट रखिए, कम्युनिकेशन रखिए, टचिंग, फोर प्ले, ये सब मदद कर सकते हैं। उसके साथ साथ अच्छी हेल्थ, टाइम से खाना खाइए, पूरी नींद लीजिए और रेगुलर एक्सरसाइज करिए। तो इससे आप अपनी जो SEX LIFE है आफ्टर 40 सस्टेन कर सकते हैं और यदि कोई प्रॉब्लम है तो उसको भी फिर आप डील कर सकते हैं। Thank you very much and take care yourself.